हेलो दोस्तों, मैं अशोक आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Transport Adda पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप? दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके कुछ ऐसे क्वेश्चन का जवाब देने वाला हूं जो कि आपके दिमाग में काफ़ी ज़्यादा पजल कर रहे होंगे दोस्तों। जैसे कि BS6 में गाड़ियाँ आने लगी है तो उसमें काफ़ी कुछ चेंजेस आने लगे हैं। सबसे बड़ा चेंज जो हमें देखने को मिलता है दोस्तों, DRL का चेंजेस देखने को मिलता है कि DRL दोस्तों डे टाइम रनिंग लाइट होती है जो कि हमेशा जलती रहती है, दिन में भी जलती रहती है। इसका क्या कारण है? दूसरा दोस्तों, गाड़ियों के अंदर एयरबैग क्यों दिए जाते हैं? इसके अलावा हम जो गाड़ी होती है उसके अंदर Seat Belt Reminder क्यों दिए जाते हैं? इन सभी क्वेश्चंस का आंसर इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको बता देता हूँ, 1 अप्रैल 2020 से भारत में नए BS6 norms लागू हो गए हैं। ऐसे में अब देश भर में सिर्फ BS6 engine वाली कारों का ही प्रोडक्शन किया जाएगा। और BS6 norms में कई तरह के बदलाव हुए हैं जो कि पुरानी गाड़ियों की तुलना में काफ़ी ज़्यादा अलग है। और BS6 norms किसी भी कार को पहले से ज़्यादा सेफ बनाता है, सिक्योर बनाता है, सुरक्षित बनाता है। तो दरअसल BS6 norms के अंतर्गत प्रदूषण रोकने के लिए कई सारे उपाय किए गए हैं दोस्तों। साथ ही साथ कार को ज़्यादा सुरक्षित बनाने के लिए भी इसमें कई सारे बदलाव किए गए हैं, जिनके बारे में आज मैं आपको यहाँ बताने जा रहा हूँ। सबसे पहला है दोस्तों DRL। हाँ जी दोस्तों, DRL यानी कि डे टाइम रनिंग लाइट। ये लाइट हर वक्त जलती रहती है। आपने देखा होगा दोस्तों कि कार की हेडलाइट के ठीक ऊपर एक पतली पट्टी वाली सफ़ेद लाइट होती है जो कार स्टार्ट होते ही जल जाती है और जब तक कार का इंजन बंद नहीं होता तब तक यह जो लाइट है जलती रहती है। यहाँ तक कि जब कार ऑन होती है तब भी यह जलती रहती है। इस डे टाइम रनिंग लाइट का मकसद कार की विजिबिलिटी को बढ़ाना होता है। यह सड़क पर आपकी कार को कहीं ज़्यादा विजिबल बनाती है दोस्तों। फोग के अलावा अंधेरे में कई बार लोग गाड़ी की हेडलाइट जलाना भूल जाते हैं, तो ऐसे में DRL सड़क पर आपकी विजिबिलिटी बढ़ाती है और आपको सुरक्षित रखती है। DRL की रोशनी काफ़ी धीमी होती है और यह सिर्फ आपकी कार को विजिबल बनाती है और इससे आप सड़क को देख नहीं सकते हैं। सिर्फ सामने से आती हुई कार की DRL से आप यह पता लगा सकते हैं कि यह जो कार है वो किस तरफ आ रही है। तो जितनी भी नई कारें मार्केट में लॉन्च हो रही है दोस्तों, उन सभी में आपको DRL ज़रूर मिलता है और हेडलाइट के ठीक ऊपर यह DRL लगी होती है। अब बात करते हैं Seat Belt Reminder की। तो दोस्तों आज से कुछ साल पहले एक Seat Belt Reminder कारों में नहीं दिया जाता था। जैसे जैसे समय बीता कार कंपनियों ने Seat Belt Reminder की अहमियत को समझा, क्योंकि यह सीट बेल्ट ना लगाने पर अलार्म बजता है, जिससे आपको याद आ जाए दोस्तों कि सीट बेल्ट लगाना ज़रूरी है। एक्सीडेंट के समय सीट बेल्ट आपको किसी भी आघात से बचाता है, इसलिए Seat Belt Reminder आपकी कार के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है।
अब बात करते हैं दोस्तों एयर बैग्स की। एयर बैग्स कारों के लिए कोई पुराना कंसेप्ट नहीं है, लेकिन अब चाहे कोई भी छोटी कार हो या बड़ी कार हो, सस्ती कार हो या महंगी कार हो, आपको हर गाड़ी में एयरबैग ज़रूर मिलता है। किसी कार में ड्यूअल एयरबैग सेटअप मिलता है तो किसी कार में आपको चार एयरबैग दिए जाते हैं, जो कार के साइज़ पर डिपेंड करता है। एयर बाइक एक्सीडेंट के दौरान लगने वाले आधा तो सुरक्षा देता है। अब है दोस्तों 360 डिग्री पार्किंग कैमरा। हाँ जी दोस्तों, कार को पार्क करते समय आपको सहूलियत देने के लिए कार में 360 डिग्री पार्किंग कैमरा लगाया जाता है, जो कि कार के चारों तरफ दिखाता है आपको, जिससे आप आसानी से अपनी गाड़ी को पार्क कर सकते हैं, वो भी बिना किसी दूसरी गाड़ी को टच किए या बिना दूसरी किसी कार से टकराए हुए। तो 360 डिग्री आपको कार पार्किंग में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। तो दोस्तों ये थी वीडियो की 360 डिग्री जो आ, कैमरा है वो गाड़ी के अंदर क्यों दिया जाता है, एयर बैग्स है, Seat Belt Reminder है, साथ ही दोस्तों DRL जो लाइट है वो गाड़ी के अंदर क्यों दी जाती है और क्यों हर समय जलती रहती है कार की जो हेडलाइट होती है। तो इसका क्वेश्चन, इसका आंसर मैंने आपको इस वीडियो में दिया। तो दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह इन्फॉर्मेशन आपको कैसे लगी। साथ ही ऑटो व ट्रांसपोर्ट सेक्टर से जुड़ी हर अपडेट के लिए मेरे चैनल Transport Adda को आप अभी सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching and supporting Transport Adda.